और चले रूकरते अगली खबर की ओर ग्रेव मंत्री आमिशारे न्यूज एजेंसी एनाई को दिये इंटर्वीव में लोकसबाचुराओ बीजेपी के नितरित्व अर्विन केज्रिवाल की तिहार जेल से रिहाई से लेकर पी ओके तक कई मुद्दो पर बातचीत की है साथी उन्होंने एक बार फिर कहा कि लोकसबाचुराओ में जीत के बाद प्रधान मत्री नरेंद्र मोदी तीसरी बार देश का नितरित्व करेंगे देखे रिपोर्ट नियुस एजेंसी एनाई को दिये इंट्रविव में अमित शहा ने कई एहम मुद्दों पर खुल कर बात की इस दोरान अमित शहा ने दिल्ली के सेम अरविंद केज जिवाल की रिहाई और आम आदमी पार्थी सांसर स्वाती मालिवाल के मुद्दे पर वो बोले आमित शहा ने कहा है कि दिल्ली के मुख्य मंतरी अरविंद केज जिवाल को दी गए अंतरिम जवानत एक नियमित फैसला नहीं था उन्होंने दावा किया कि कई लोगों का मानना है कि अरविंद केज जिवाल को special treatment दिया गया है वो कैम्पेइन में तो कहरें कि अगर जाड़ू पे वोट लगेगा तो उन्हें जेल जाने की ज़रूरत नहीं होगी दिखें तो मैं तो मानता हूं कि सुप्रीम कोट का स्पष्ट रूप से कंटेम्ट है इनका कहने का मतलब है जो विजय होता है सुप्रीम कोट उनको दोसी होने के बावजुद भी जैल नहीं पेती अब जीन जच सावों ने उनको जमनत दी है उनको यह सोचना है कि उनके ज़र्जमेंट का क्या उपयोग या दुरूपयोग हो रहा है आप उस ज़र्जमेंट के बारे में क्या कहेंगे सब्सक्राइब को अधिकार है नियाए की व्याख्या करने का पर पहली बार हो रहा है कि मगर मैं मानता हूं कि रूटीन और नॉर्मल प्रकार का जूडिसल जज्जमेंट नहीं है काफी लोग देश में मानते हैं कि स्पेशल टीटमेंट दिया गया है जो उतर प्रदेश में इंडिया एलाइंस में एक नहीं जान आ गई है जब से केजरी वाला है उनका नेरेटिव थोड़ा अग्रेसिव हो गया क्या है आप मांगते है अभी तो वो कोई कलग इस्यू में ही फसे हैं थोड़ा इनको फ्री हो जाने दीजे बाद में देखो क्या होता है अगर कोई पूलिस को कंप्लेंड करता है तो पूलिस उसका संग्यान देगी मगर मैं इतना ही कहता हूं कि अभी उनको विचारे को जीस इस्यू में फसे इससे निपटारा लाने दीजे का है को यह सब में उलचाती है ग्रही मंतरी आमितिशहा ने कॉंग्रस नेतार राहूल गांधी को लेकर हुए सवालों पर भी जवाब दिया उन्होंने दावा किया कि चार जून को जनता जब अपना फैसला सुनाएगी तब राहूल गांधी छुट्टी पर चले जाएंगे और मोदी पीएम बद की शव चार तारीक को दीश की जनता फैसला सुना देगी इसके बाद विवादी समाप्त हो जाएगा वो छुट्टी पे चले जाएंगे मोदी जी सपत लेंगे और सरकार चलने लगी देखें कोई भी चुनाव तो कहीं पर से लड़ सकता है मगर राहू गांधी जीन ने चाहिए था मैं दो जगे से लड़नेवाला तटी हो सकती है मेइनाड़ की जनता को कहिएना चाहिए मैं दो जगे से लड़ने वाला हूं आप फैसला करिएगा इसमें क्या आपती हो सकती वाइनाड का चुनाव टैक होने के बाद जब पूश्ट पोल सर्वे की जानकारी में खत्रा दिखता हो और फिर आप राइबरे लिया आते हो तो मैं मानता हूँ वाइनाड के मत्दाताव के साथ अच्छा नहीं इसके साथे ग्रिह मंत्री अमित शहा ने दावा किया कि इस बार के चुनाव में पश्चिम बंगाल में बीज़िपी 24 से 30 सीट जीत रही है यही नहीं उन्होंने यूसिसी को एहम मुद्दा बताते हुए इसे लाने का भी दावा किया मैं अभी भी मेरी बात पर काया हूँ हम 24 से 30 सीट जीतेंगे और निश्चित उपसे बंगाल के जनता इस बार बहुमत सीट नरेंदर बोदीजी को देने जा रही है यूसिसी हम लाएंगे हमारे संकर्पतर का एक अहम मुद्दा है कि इस देश में एक देश एक चुनाव का नियम भी हम लाना चाहते हैं इस पर भी चर्चा होनी चाहिए पर हमारे चुनाव का एक अहम मुद्दा है कि आने वाले दिनों में हम धर्म विशेश के कानूनों को परसनल लौद को नहीं आने ग्रिह मंत्रिया मित्शहा ने राम लला के प्राण प्रतिष्टा के वहिश्कार का भी मुद्दा उठाते हुए इंडिया गडबंधन पर तगड़ा हमला बोला उन्होंने कहा कि आल्प संख्यक वोट बांक के डर से इंडिया गडबंधन ने ऐसा किया मुद्दा तब बनाई सिलेक्शन वे राम मंदिर का कि जब प्राण प्रतिष्टा हो रही थी सभी राधनितिक दलों को निमंत्रन बेजा गया पूरे इंडिया लाइंस ने एक घमंडिया गड़वंदन ने प्राण प्रतिष्टा का कारेक्रम का बहीश्कार किया और मेरा पॉस्ट आरोप है जिसका जवाब उन लोग देते नहीं कि इन्होंने अपनी माइनोरिटी वॉट बेंक के डर से वहां जाना मुनासिब नहीं समझा कि इद के दिन आपको मुस्लिम भाईयों के साथ इद मनाने में कोई जिजग नहीं है आप मुस्लिम नहीं हो तो भी मगर हिंदू होते हुए राम मंदीर की प्रान प्रतिष्टा में नहीं जाते है कि मुस्लिम वॉट बेंक आपको आपसे नाराज हो जाएगी किस तर की पॉलिटिक से इस इंटर्वियों में गुरह मंत्रिया मितिशा ने एक बाद फिर कहा कि लोकसभा चुणाव में जीत के बाद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी तीसरी बार देश का निर्थित्व करेंगे और वो दोजार उन्तीस तक प्रधान मंत्री बने रहेंगे इसके बाद भी नरे प्रियांका गाधी ने आरोप लगाया है कि अमेठी के विकास को रोका जा रहा है तो इस मृति इरानी ने पलचवार करते हुए पूरी कॉंग्रेस को ही निशाने पर ले लिया है देखे रिकॉर्ट कि अमेठी में कुछ करना था कि देखे अमेठी में कुछ करना था काम नहीं होता यह गांधी परिवार का क्षेत्र है और राहुल गांधी जो यहां के साथ सदे उन्होंने कुछ नहीं किया कभी इस्पृति रानी की ललकार कांग्रेस ने कह गिया कि अगर राम बक देख भी वोट डालेगा कांग्रेस के पक्ष में तो वो और मंदिर के निर्पान कर निर्णे बदल नहीं कभी प्रियंका गांधी की हुंकार कि उनको पूरे देश में ये प्रचार करना था कि देखिये अमेठी में कुछ काम नहीं होता अमेठी के रण में इस्विती वर्सेस प्रियंका की जंग देश की होट सीट में से एक अमेठी का सियासी पारश चड़ता जा रहा है मंगलवार को अमेठी में प्रियंका गांधी और इस्विती इरानी में तीछी तकराग तेखने को मिली कि उनको पूरे देश में ये प्रचार करना था कि देखे अमेठी में कुछ काम नहीं होता दरसल प्रियंका अमेठी में एक सभा को संबोधित कर रही थी इसी दोरान उन्हें स्मृत्ती इरानी पर शम कर निशाना साथा साथ ही उन पर जूट बोलने और अमेठी का विकास ना करने का भी आरोप लगाया यहां एक भाजपा की प्रत्याशी आई जो आज आपकी सांसद है उनका एक ही मकसद था सेवा मकसद नहीं था आपके प्रती कोई आदर का रिष्टा नहीं था आपके साथ कोई रिष्टा ही नहीं था वो यहाँ इसलिए आई कि उनको पूरे देश में ये प्रचार करना था कि देखिये अमेठी में कुछ काम नहीं होता ये गांधी परिवार का क्षेत्र है और राहुल गांधी जो यहाँ के सांसद है उन्होंने कुछ नहीं किया ये दिखाने के लिए और देश को दर्शाने के लिए वो यहाँ आई और उन्होंने काफी जूट पहला है कांग्रेज ने कह दिया कि अगर राम भक्त एक भी वोट डालेगा कांग्रेज के पक्ष में तो वो मंदिर के निर्माण करने बदल नहीं अब इतना अंकार को अशोक रावन में भी नहीं था राम जी के मंदिर के निर्माण को पलट दे ऐसी टाकर किसी में नहीं मैंने का भई अशोक तो सलोन में है मैं गौरी गंज में हूँ हमारे यहाँ अनुमान गड़ी का अनुमान जी का मंदिर है इस जुबारी जंग की गवा अमेठी की जुनता बनी जहां प्रियंका गांधी अमेठी से कॉंग्रेस उमिद्वार किशोली लाज शर्मा के लिए प्रचार कर रही है तो वहीं बीजेपी उमिद्वार और केंद्रिय मंत्री स्मृत्ती रानी जोरदार पलटवार किया ये पहली दफ़ा नहीं है जवा मेठी के अखाडे में इस्मृत्ती वर्सिस प्रियंका गांधी की जंग देखने को मिल रही है इससे पहले इस्मृत्ती इरानी राहुल प्रियंका गांधी को डीबेट की खुली चुनौती देकर ललकार चुकी है तब भी प्रियंका गांधी की तरफ से जोरदार प्रतिक्रिया सामने आई थी आज इन सब को एक चुनौती है आप अपने चैनल पिक करिए एंकर चुनिए मुद्दा चुनिए स्थल चुनिए तारीक चुनिए दोनों भाई बहन एक तरफ और भाजपा के एक प्रवक्ता एक तरफ दूद कदूद पानी का पानी वहीं हो जाएगा किसमें कितना दम है मुद्दों से खुद कॉंग्रेस पार्टी भाग रही है अगर मुद्दों पर बात करने का दम है पुना कहती हूँ चैनल बताए रिपोर्टर बताए स्थल बताए तारीक बताए मुद्दा बताए हमारी पार्टी से सुधान शुत्रिवेदी जी ही काफी है मुद्दे पर बात नहीं कर रहे हैं लेकिन आप तो देख रहे हैं कि रोज रोज हम ही मुद्दों पर बात कर रहे हैं वो लोग पतारी क्या क्या कह रहे हैं और क्या चुनाती है रोज रोज तुम्हें मुद्दों पर ही बात कर चीज़, महंगाई, बेरोजगारी और चले फिलाल इस मुलिटर में इतना ही, बाकी खबरों के लिए आप देखते हैं यूज़ जटी नाजिस्तान, नमस्कार